हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का rajsthan history official YouTube channel पर। तो फ्रेंड्स, आज हम देखने वाले हैं इस वीडियो में राजस्थान के जो महत्वपूर्ण बेसिक क्वेश्चन है जो बार बार हर एग्जाम्स में रिपीट हो रहे हैं उन क्वेश्चनों के बारे में। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो ये video Rajasthan police, patwari, high court, REET, इनमें से आप कोई भी एग्जाम की सीरियसली तैयारी कर रहे हो और जो है आपको एग्जाम क्रैक करना है तो ये वीडियो आपके लिए जो है काफ़ी यूज़फुल होगा और हो सकता है कि इस वीडियो से आपके एक या दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में सही हो जाए। तो ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं है, बस जो है पूरा ध्यान लगाकर एंड तक देखेंगे तो आपको जो काफ़ी हाई लेवल के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। फर्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि बांडी जो सिणधारा मध्यम सिंचाई परियोजना का संबंध किस जिले से है? तो ये जालोर डिस्ट्रिक्ट से है, ध्यान रखना। वहीं अगले क्वेश्चन की बात करें, राजस्थान में जो किसान आंदोलन का जनक है वो विजय सिंह पथिक को या इनका मूल नाम भूप सिंह था, इनको ही माना जाता है। वहीं अगले क्वेश्चन की बात करें, राजस्थान जल क्षेत्र पुनर्रचना कार्यक्रम को जो है सहयोग दे रहा है, कौन दे रहा है? जो है वर्ल्ड बैंक दे रहा है, यानी विश्व बैंक दे रहा है। अच्छा, अगला हमारा क्वेश्चन है विश्वास योजना का संबंध तो विकलांगों से है, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट और एक लेवल का क्वेश्चन है। वहीं अगर आपसे पूछ ले मीरा महोत्सव का आयोजन किस जिले में होता है, तो ये जो है चित्तौड़गढ़ में होता है और चित्तौड़गढ़ में ही जौहर मेला भी मनाया जाता है, तो ये दोनों आप ध्यान रखेंगे। वहीं अगला हमारा क्वेश्चन है जयपुर की इमारतों पर गुलाबी रंग करवाने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो राम सिंह सेकंड को दिया जाता है, तो ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। वहीं अगले क्वेश्चन की बात करें, विश्व की सबसे बड़ी तोप जो है किस किले में है? तो जयगढ़ दुर्ग में है और जयबाण तोप है, ये ध्यान रखना। अगला हमारा क्वेश्चन है रमकड़ा उद्योग यानी सोप स्टोन के तरह से वे खिलौनों को जो है रमकड़ा उद्योग कहा जाता है, ये किस जिले में जो है प्रसिद्ध उद्योग है, किस जिले का? तो ये डूंगरपुर, पहाड़ों की नगरी डूंगरपुर का। अगले क्वेश्चन की बात करें, हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड उदयपुर के जिंक स्मेल्टर राजस्थान में कहाँ स्थित है? तो देबारी चंदेरिया में। वही अगले क्वेश्चन की बात करें, किस झील पर जो है शाहजहां द्वारा जो है ध्यान रखना बारह दरी छतरियों का निर्माण करवाया गया था? तो आना सागर झील में, ध्यान रखना, जिसका निर्माण अर्णोराज ने ग्यारह सौ सैंतीस में करवाया था। अगले क्वेश्चन की बात करें, राजस्थान के प्रथम वित्त मंत्री तो चंदनमल वैद थे। वहीं अगर आपसे पूछ ले कि देव सोमनाथ मेला किस जिले में आयोजित होता है, तो डूंगरपुर में, डूंगरपुर में बेणेश्वर धाम है। तो वीडियो अगर आपको थोड़ा सा और क्वेश्चन अच्छे लगे ना तो please like share and subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दो ताकि आपको टाइम टू टाइम सारे नोटिफिकेशन मिलते रहें। और इस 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 चैनल पर आपको जो है ट्रिक से रिलेटेड वीडियो भी मिल जाएंगे। मैंने आपको ट्रिक के माध्यम से राजस्थान के संप्रदाय, राजस्थान के आभूषण, राजस्थान के नदियाँ सब याद करवाई है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे तो आप चैनल पर विजिट करके वो भी देख सकते हैं। वहीं आपको टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, जहाँ पर आपको ढेर सारे pdf, notes, e book, tel जो है सारा मैटर है वो टेलीग्राम पर मिल जाएगा। तो प्लीज़ वहाँ भी हमारे परिवार को फॉलो कर सकते हैं। वहीं आपको राजस्थान जिला दर्शन पढ़ना है तो आप हमारी जो है राजस्थान जिला दर्शन के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है जिसमें संपूर्ण तैंतीस जिलों का अध्ययन है, वो भी आप चेक इन कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें, राजस्थान में दरिया बनाने का काम किस स्थान पर विशेष रूप से किया जाता है? तो टांकला नागौर की जो है दरिया काफ़ी प्रसिद्ध है।
बात करें अगले क्वेश्चन की, मारवाड़ का लघु माउंट कौन सा स्थान कहलाता है? तो जो है पिंपल खूंट, जो कि बाड़मेर में। वहीं अगले क्वेश्चन की बात करें, भारत का सर्वाधिक ऊन उत्पादक राज्य कौन सा है? तो राजस्थान ही है। और उनकी जो है एशिया की सबसे बड़ी मंडी राजस्थान के बीकानेर डिस्ट्रिक्ट में है, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। वहीं बात करें अगले क्वेश्चन की, राजस्थान में सर्वाधिक पंचायत समितियां किस जिले में है? तो अलवर डिस्ट्रिक्ट में। कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? अलवर में। अच्छा, अगला हमारा क्वेश्चन है, राजस्थान प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान संस्थान कहाँ पर है? तो जोधपुर डिस्ट्रिक्ट में है। वहीं अगर आपसे पूछ ले अमेरिकन कपास राजस्थान के किस जिले में होती है? तो श्री गंगानगर में, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। और गंगानगर और हनुमानगढ़ इन दोनों जिलों में सेम की समस्या काफ़ी है। अगले क्वेश्चन की बात करें, राजस्थान में तहसीलों की जो सर्वाधिक संख्या अगर आपसे पूछ ले कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये जयपुर डिस्ट्रिक्ट में है। और जनसंख्या की दृष्टि से भी सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट जयपुर ही है, राजस्थान की राजधानी भी। अगले बात करें कि उसकी राजस्थान में रॉक फास्फेट कहाँ पर पाया जाता है? तो उदयपुर में। वहीं अगर आपसे पूछ ले राजस्थान का खेल जो है कौन सा है? तो राजस्थान का जो है खेल नृत्य है वो नेजा है। वहीं अगर आपसे पूछ ले उत्तर भारत का सर्वप्रथम पूर्ण साक्षर जिला कौन सा है? तो अजमेर है। अगले क्वेश्चन की बात करें जो है तारकसी के जेवर के लिए प्रसिद्ध कौन सा है? तो नाथद्वारा, जो कि राजसमंद में है। अगले क्वेश्चन की बात करें, राजस्थान में तीन साके किस जिले में हुए हैं? तो चित्तौड़ में है। और ध्यान रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो तेरह सौ तीन में और उसके बाद तेरह सौ पैंतीस में और उसके बाद जो है सड़सठ में सोलह सौ, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन की बात करें, उस्ताद कहलाने वाले चित्रकारों ने भित्ति चित्र किस नगर में बनाए थे? तो बीकानेर में। और ध्यान रखना बीकानेर के जो है चित्रों में एक खास बात है कि यहाँ पर जो है चित्र कोरने यानी उकेरने वालों के नाम और तिथि अंकित है, तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अच्छा, अगला हमारा क्वेश्चन है, वह खनिज जो मिट्टी की क्षारीयता दूर करने के काम में आता है कौन सा है? तो जिप्सम, ध्यान रखना। अगले क्वेश्चन की बात करें, बनी ठनी पेंटिंग किस का जो है संबंध है? तो किशनगढ़ अजमेर से। नागरीदास सावलदास का नाम आपने डेफिनेटली सुना होगा। अगला हमारा क्वेश्चन है, राजस्थान के राज्य पक्षी का नाम तो गोडावण है और ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बात करें, जीण माता का मंदिर है तो ये सीकर में है, ध्यान रखेंगे आप। आगे बात करें, महारानी कॉलेज कहाँ पर है? तो जयपुर में, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वहीं बात करें बीकानेर के जो है राठौड़ों की ख्यात के लेखक कौन है? तो दयाल दास है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एक लेवल के और जो बार बार रिपीट हुए वही क्वेश्चन इस वीडियो में मैंने कवर की है। तो वीडियो पसंद आए ना और मेरी मेहनत आपको अच्छी लगे ना तो लाइक करके अपने जितने भी स्टडी ग्रुप है उनमें एक बार शेयर ज़रूर कर दो। आगे बात करें, भारत में सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तो बंगाली है। वहीं बात करें, मार्बल नगरी के नाम से मशहूर शहर का नाम कौन सा है? तो किशनगढ़ मार्बल नगरी के नाम से जाना जाता है। वहीं बात करें, श्री तेजाजी धाम सुरसुरा किस जिले में है? तो अजमेर में है। वहीं बात करें, टायर ट्यूब का उद्योग राजस्थान में कहाँ पर स्थित है? तो कांकरोली राजसमंद में। वहीं बात करें, तारागढ़ की किला कहाँ पर है? तो अजमेर में भी है और बूंदी में भी, ध्यान रखना, लेकिन जो महत्वपूर्ण किला है वो अजमेर में ही है। आगे बात करें, भरतपुर का संबंध किस राजघराने से है? तो जाट से, ध्यान रखना, जाट राजवंश ने यहाँ पर शासन किया था। वहीं बात करें, जैसलमेर का गुंडा राज के लेखक कौन है? तो ध्यान रखना, आज़ादी के दीवाने और जो है जैसलमेर में गुंडा राज, ये दो महत्वपूर्ण बुकें थी लिखी थी सागरमल गोपा ने और इनको जो है जेल में जिंदा भी जला दिया गया था। वहीं बात करें, मीराबाई के पति का नाम तो भोजराज था, जो कि राणा सांगा के ही पुत्र थे।
आगे बात करें बिश्नोई समाज के संस्थापक तो जाम्भोजी को माना जाता है। इन्होंने बीस प्लस नौ उनतीस नियम दिए थे और ये बीस प्लस नौ ही बिश्नोई कहलाए थे। बात करें शेखावटी क्षेत्र का जो है प्रमुख नृत्य तो गिद्दड़ है। वहीं जयपुर जो है उदयपुर क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा तो मेवाड़ी है। और बादशाह का मेला कहाँ लगता है तो ब्यावर में। वहीं बात करें चौरासी खंभों वाली छतरी कहाँ स्थित है तो बूंदी में है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स सारे के सारे। बात करें टेलीफोन नंबर जो है एक हज़ार अठानवे किससे संबंधित है तो चाइल्ड लाइन से। वहीं अगला हमारा क्वेश्चन है, राजस्थान सरकार की अपना खाता सुविधा का संबंध है तो ज़मीन की ऑनलाइन नकल हेतु, ध्यान रखना काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट और लेवल का क्वेश्चन है ये भी। अगला हमारा क्वेश्चन है कौन सा शहर ऊँट मेले के लिए प्रसिद्ध है तो बीकानेर, ध्यान रखना यहाँ पर ऊँट महोत्सव भी होता है और ऊँट का मेला भी होता है, ऊँटों की दौड़ भी होती है। अच्छा, झीलों की नगरी किस शहर को कहा जाता है? झीलों की नगरी तो उदयपुर को ही कहते हैं। वहीं अगला हमारा क्वेश्चन है पांचना बांध किस जिले में है तो करौली में है, ध्यान रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये मिट्टी का बना हुआ है। सेवण घास किस जिले में मुख्यतः पाई जाती है तो ध्यान रखना ये जैसलमेर में जो लाठी सीरीज है वहाँ पर सेवण घास मुख्यतः पाई जाती है। अच्छा, अगला हमारा क्वेश्चन है उत्तर भारत का एकमात्र रावण मंदिर तो जोधपुर में मंडोर में, ध्यान रखना, और यहीं पर रावण का ससुराल भी था। अच्छा, अगला हमारा क्वेश्चन है अंता पावर प्लांट किस प्रकार का है तो ये गैस। वहीं अगले क्वेश्चन की बात करें जसवंत पशु मेला तो ये भरतपुर में लगता है, जसवंत पशु मेला। आगे बात करें लासोड़िया आंदोलन किसने शुरू किया था तो सुरमल दास ने किया था। वहीं अगला हमारा क्वेश्चन है इसबगोल का मुख्य उत्पादक जिला कौन सा है तो जालोर है, ध्यान रखना मैंने आपको ट्रिक के माध्यम से ये भी पढ़ाया था कि जो है जालोर में ही बीरमदेव और अलाउद्दीन खिलजी की यानी एक की पुत्री थी फिरोजा, उन दोनों ने क्या किया था, इसक किया था, इसलिए इसबगोल कहाँ पर हो गया, जालोर में। तो ये ट्रिक के वीडियो भी आप देख लीजिएगा। बात करें आना सागर कहाँ पर है तो अजमेर में है आना सागर झील। बात करें राजस्थान की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी तो वसुंधरा राजे सिंधिया ही थी। अच्छा, राजपुताना शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जॉर्ज थॉमस ने अठारह सौ ईस्वी में, ये भी आपको डेफिनेटली पता होगा। संभागीय व्यवस्था कब प्रारंभ हुई तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है उन्नीस सौ उनचास में। संभागीय व्यवस्था किसने और जो है कब बंद की थी तो ये मोहनलाल सुखाड़िया ने उन्नीस सौ बासठ में बंद की थी और हरदेव जोशी ने जो है इनको पुनः स्टार्ट कर दिया था उन्नीस सौ सत्तासी में। अच्छा, सातवां संभाग है वो भरतपुर को बनाया गया था, कब बनाया गया था तो भरतपुर को बनाया गया था जो है चार जून दो हज़ार पाँच को। जनसंख्या के अनुसार सबसे बड़ा संभाग अगर आपसे पूछ ले तो वो जयपुर है, लेकिन क्षेत्रफल के हिसाब से जो है जोधपुर संभाग सबसे बड़ा है। सर्वाधिक साक्षरता वाला संभाग भी अगर आपसे पूछ ले तो वो जयपुर ही है। वहीं अनुसूचित जाति की सर्वाधिक जो है जनसंख्या वाला संभाग कौन सा अगर आपसे पूछ ले तो ये भी जयपुर ही है। अच्छा, क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा मैंने आपको बता दिया जोधपुर है, क्योंकि इसमें जैसलमेर आता है तो ऑटोमेटिक बड़ा हो जाएगा। क्षेत्रफल के अनुसार सबसे छोटा अगर आपसे पूछ ले तो ये भरतपुर ही है, और सबसे कम जो है जनसंख्या घनत्व वाला संभाग ये भी जोधपुर ही है। वही बात करें राजस्थान के उस महाराजा का नाम बताओ जो स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भी राज प्रमुख रहा था, तो ये सवाई मान सिंह था जो कि उन्नीस सौ उनचास से उन्नीस सौ छप्पन तक रहे थे। तो फ्रेंड्स ये आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे और इसका सेकंड पार्ट भी मैं जल्द ही लेकर आने वाला हूँ। <clears throat> ये मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है जो राजस्थान में बार बार पूछे जा रहे हैं हर एग्जाम में। तो अब ये जो है आपको क्वेश्चन कैसे लगे और उनका लेवल कैसा लगा और जो है मेरा पढ़ाने का तरीका भी आपको कैसे लगा, इस वीडियो के बारे में अपनी राय ज़रूर रखिएगा कमेंट बॉक्स में। बाकी कोई भी सवाल या सुझाव है तो वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं बेझिझक। अच्छा, आपको टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई जहाँ से आप pdf नोट्स वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं और आपको राजस्थान के ट्रिक्स से रिलेटेड वीडियो भी मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। आप जो है विजिट करके देख सकते हैं। और राजस्थान जिला दर्शन की प्लेलिस्ट आपको स्पेशली मिल जाएगी। तो बाकी कोई दिक्कत नहीं है, पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। और अभी भी एक एक महीना राजस्थान पुलिस वालों के लिए जो है बहुत होता है, तो हार्ड वर्क करेंगे तो कोई डिफिकल्ट नहीं है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।